Hi friends, this is Ashwani Kumar Awasthi, you watching my YouTube channel Ashvani Avasthi. आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूं प्रैक्टिकल असाइनमेंट के बारे में, जो कि M2, R4 और R5 के लिए होगा। वेब डिजाइनिंग एंड पब्लिशिंग के बारे में मैं बात करूंगा। इस टॉपिक को मैं इतना इंपॉर्टेंट इसलिए मानता हूं क्योंकि एक क्वेश्चन आपका आपको पास कराने के लिए जो आएगा वो वेब डिजाइनिंग से रिलेटेड आएगा। सबसे पहली चीज वेब डिजाइनिंग को लेकर मैं एक चीज आपको क्लैरिफाई कर दूं कि अगर आप किसी और एडिटर का यूज कर रहे हैं, यानी वेब पेज बनाने के लिए किसी नोटपैड के अलावा किसी और एडिटर टूल का यूज कर रहे हैं, तो उसकी उससे आप प्रैक्टिस करके मत जाइएगा, क्योंकि वहां पर नोटपैड ही आपको मिलेगा जिसमें बहुत सारे कंफ्यूजन आपको क्रिएट होंगे। अगर आप नोटपैड प्लस प्लस पर एडिटर पर काम कर रहे हैं तो आपको सारे टैग्स हाईलाइट होकर दिखाई पड़ जाते हैं, जबकि नोटपैड में ऐसा नहीं होता। सो that's why आपके पास एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन क्रिएट होगा जब हम प्रैक्टिकल तौर पर काम कर रहे होंगे। इसलिए मैं आपसे पहले ही कह दे रहा हूं कि आप लोग जब भी आपके प्रैक्टिकल को करिए, यानी अगर आप प्रैक्टिकल असाइनमेंट डील कर रहे हैं तो आप नोटपैड पर करिए, नोटपैड प्लस प्लस पर मत करिए। अगर वह नोटपैड प्लस प्लस मिल जाता है तो आपके लिए बेनिफिशियल ऑप्शन होगा, बेनिफिशियल पॉइंट होगा, बट अगर नहीं मिलता है तो आपके लिए एक निगेटिव पॉइंट हो जाएगा और आपकी कोडिंग जो है वो मिस्टेक करेगी, क्योंकि छोटी छोटी एरर भी नोटपैड पर एरर मानी जाती है, जबकि नोटपैड प्लस प्लस पर आपको सारी हेडिंग्स की जो स्पेलिंग होती है वो एज it is मिल जाती हैं। इस बात को विशेष तौर पर ध्यान रखिएगा। वीडियो में आगे बढ़ूं उससे पहले मैं बता दूं कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, तो पास में लगे घंटे के बटन को जरूर प्रेस कर दें ताकि आप पा सकें मेरी वीडियो सबसे पहले। इसके साथ साथ नीचे दिए गए शेयर बटन के माध्यम से व्हाट्सएप और फेसबुक पर शेयर जरूर कर दें, क्योंकि आप लोग इस टाइम शेयर शायद नहीं कर रहे हैं, तो मेरी ये रिक्वेस्ट रहती है आप लोगों से शेयर कर दीजिए, क्योंकि आपका शेयर ही बहुत सारे लोगों के पास ये इन्फॉर्मेशन पहुंचा सकता है और उनको प्रैक्टिकल असाइनमेंट में बेनिफिट दिला सकता है। IT का प्रैक्टिकल असाइनमेंट मैं ऑलरेडी दे चुका हूं, जिससे अगर आप प्रैक्टिस करते हैं, क्योंकि 25 मार्क्स का क्वेश्चन आने के चांसेस दोनों के, तो 50 मार्क्स आपको ऐसे मिल जाते हैं और वाइवा में आप मार्क्स गेन करके आसानी से प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन में पास हो सकते हैं। सो that's why इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, जिससे ज़्यादा लोगों के पास इन्फॉर्मेशन पहुंच सके और वो इसका बेनिफिट उठा पाए। चलिए चलते हैं और बात करते हैं कौन कौन से क्वेश्चंस हैं जो आपके प्रैक्टिकल असाइनमेंट में आ सकते हैं वेब के। तो नीचे पहला क्वेश्चन जो यहां पर आ जाता है, create an HTML file first page dot H T M L, यानी आपको एक फाइल सेव करनी है H T M L page, first page dot H T M L से, और इसके अंदर जो स्पेसिफिक कंटेंट रखना है आपको वो हेडिंग में रखना है एंड टू पैराग्राफ्स रखना है, यानी एक हेडिंग आपको फॉर्म करनी है और टू पैराग्राफ्स आपको रिप्रेजेंट कराने हैं। तो as the text in the heading and paragraph you can use any text you like.
और पैराग्राफ में आप कोई भी चीज रख सकते हैं और हेडिंग में आप कोई चीज रिप्रेजेंट करा सकते हैं। तो यहाँ मैंने हेडिंग में जो है सेंट्रलाइजमेंट के साथ, क्योंकि हेडिंग मैंने सेंट्रलाइजमेंट में अप्लाई की है O Level के रूप में, और पैराग्राफ में आप equal to R N D type करके एम एस वर्ड से भी कोई पैराग्राफ उठाकर यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं और उसी को पैराग्राफ फॉर्म में दिखा सकते हैं। तो ये सिंपल प्रोग्राम है जो कि मुझे लगता है, क्योंकि मैं चार प्रकार के प्रोग्रामों को आपको बताने वाला हूं जो कि सिंपल फॉर्म में आ सकते हैं। पहला जो आएगा, देखिए मैं बता दूं आपको कि पहला जो बायोडाटा का एक फॉर्मेट होता है, यानी सिंपल फॉर्मेट होता है जिसमें कोई ज्यादा फॉर्मेटिंग नहीं होती है, ज्यादा कोडिंग नहीं की जाती, उससे रिलेटेड एक प्रोग्राम आ सकता है, या फिर इस टाइप का एक प्रोग्राम आ सकता है जिसमें आप सिंपली टेक्स्ट को फॉर्म कर रहे होंगे। नेक्स्ट आता है write a HTML program to design a form which should allow to enter your personal data, hint make user text field. आपको टेक्स्ट फील्ड का यूज करना है, पासवर्ड फील्ड का यूज करना है, ईमेल का यूज करना है, लिस्ट का यूज करना है, रेडियो बटन का यूज करना है, चेक बॉक्स का यूज करना है और सबमिट बटन का भी यूज करना है। तो यहाँ पर मैंने देखिए आउटपुट आपको दे दिया है, क्योंकि जब तक आउटपुट इंसान को समझ में नहीं आता है तब तक वो उसका इनपुट कमांड या कोड्स टाइप नहीं कर सकता। तो मैंने आउटपुट आपको यहाँ बना कर दे दिया है, इसके द्वारा आप यूटिलाइज कर सकते हैं अपने उसको, और इसको ट्राई करके देखिएगा। अगर आपको डाउट रहता है तो मैं बताइएगा, तो मैं इस पर भी वीडियो क्रिएट करूंगा कि फॉर्म कैसे क्रिएट किया जाता है, तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो ये है आपका आउटपुट, इसके आधार पर आपको फॉर्म करना है। एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म या कोई भी एप्लीकेशन फॉर्म आप बना सकते हैं जिसमें ये सारे आपको कंटेंट रखने हैं। आउटपुट मैंने आपको दे दिया है, आप वहां पर प्रोसीड करिएगा कैसे इसको फॉर्म करना है। तो ये वेब पेज आपका एक जो फॉर्म किया हुआ है मेरा। इसके बाद नीचे हम स्क्रॉल डाउन करते हैं और अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जहां पर दिया गया है write HTML code to generate following output. तो फॉलोइंग आउटपुट में आपको देखिए लिस्टेड दे रखा है, ये भी मेरे लिए एक फॉर्म आपका क्वेश्चन नंबर टू जो है, मैंने पहला आपको कि क्वेश्चन नंबर टू जो है वो भी इंपॉर्टेंट है, फॉर्म टाइप का बनाने को आ सकता है, सो that's why उसकी प्रैक्टिस अच्छी तरीके से जरूर कर लीजिएगा। थर्ड जो मेरे आ, आ, को लगता है वो ये आता है कि लिस्टेड में ऑर्डर और अनऑर्डर लिस्ट भी आपका आने के चांसेस ज्यादा है, जिसमें एक सिंपल प्लेन प्रोग्राम के रूप में आपको दिया गया है। तो एचटीएमएल कोड में देखिए मैंने ऊपर का छोड़ दिया है, क्योंकि आपको पता है कि सबसे पहले एचटीएमएल आता है, फिर हेड आता है, फिर हेड के अंदर टाइटल आता है, फिर हेड क्लोज होता है, फिर बॉडी आता है। तो बॉडी में मैंने ओएल लिस्ट टाइप कर दिया है, टाइप क्या लिया है, ए लिया है, टाइप ए इसलिए लिया क्योंकि अगर आप टाइप नहीं देते ओएल लिस्ट स्टार्ट करते तो लिस्ट में आपका वन टू थ्री चलता है बाय डिफॉल्ट में। अगर आप एबीसी लेना चाहते हैं, जैसा एबीसी आप लेना चाहते हैं वो चीज आपको यहाँ रिप्रेजेंट करना पड़ता है। तो मैंने यहाँ पर रिप्रेजेंटेशन करा दिया ए का, तो यहाँ ए से यानी जब इसका आउटपुट आएगा तो वो एबीसी में आएगा, ना कि वन टू थ्री में आएगा। तो ये आपका कोड है जो कि मैंने दिखा दिया है आपको, इस तरीके से आप उसको बना सकते हैं सिंपली तौर पर। इसके बाद नेक्स्ट अगर हम क्वेश्चन फोर की तरफ बढ़ते हैं तो यहां पर आ जाता है write HTML code to demonstrate with the anchor tag, यानी यहाँ पर एंकर टैग है और ये चीज ध्यान रखिएगा, इस टाइप के क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट होते हैं और आने के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। सो that's why इसकी प्रैक्टिस आपको जरूर कर लेनी है इस एंकर टैग की, यानी ए हैरिफ जो आपका लगता है उसके माध्यम से आप क्रिएशन जरूर करिएगा। Create a web link that open a new window, ठीक है, एक वेब लिंक आपको बनाना है जिससे क्या होगा, एक नई विंडो खुल के आए। इसके बाद Create a web link that open in the same window, और एक ऐसा वेब लिंक बनाना है जिससे आपकी सेम विंडो पर ओपन हो जाए। इसके बाद create reference within the same HTML document, एक रेफरेंस आपको वहां पर बनाना है जिससे आप सेम डॉक्यूमेंट एचटीएमएल डॉक्यूमेंट को ओपन कर सकें। इसके बाद reference to the same image, वहां पर एक रेफरेंस बनाना है किसका, एक इमेज का, जिससे आप उसको ओपन कर सकें। Making image a hyperlink to display second image, एक इमेज पर आपको हाइपरलिंक लगाना है जिससे आप उस पर अगर क्लिक करें तो आपको सेकंड इमेज खुलकर मिल जाए। तो ये जो ए हैरेफ है या एंकर टैग जो होता है वो काफी इंपॉर्टेंट है, इसकी प्रैक्टिस आप जरूर करिएगा और क्योंकि ये आने के चांसेस ज्यादा लगते हैं। इसके बाद create an HTML page of the following specification. तो यहाँ पर देखिए title should be, be amount of the my city, जो टाइटल होगा वो माई सिटी होगा, यानी आप जो फाइल सेव करेंगे माई सिटी से करेंगे। Place your city name at the top of the page in the large text. तो आपको जो पेज माई सिटी जो पेज है वो अपने सिटी का नाम आपको वहां टाइप करना है और उसको लार्ज साइज में पेज में रिप्रेजेंट कराना है एंड ब्लू कलर में, उसके साथ ब्लू कलर भी आपको देना है उस पर। Add name of the landmark in your city, और उसके साथ क्या करना है आपको landmark of the city of each of the different colour, और जितने भी लैंडमार्क हैं आपके सिटी के वो डिफरेंट कलर में रिप्रेजेंट कराना है और स्टाइल और उसका टाइप फेस भी चेंज करना है। वन ऑफ द लैंडमार्क, एक लैंडमार्क पे क्या करना है आपको, you college name name should be blinking, और आपका जो एक लैंडमार्क पे आपको क्या करना है, कॉलेज नेम को ब्लिंक कराना है। Add scrolling text with a message of your choice, और आपको क्या करना है उसमें एक स्क्रॉलिंग टेक्स्ट को रिप्रेजेंट कराना है चॉइस के लिए रूप में। तो ये आपका एक प्रोग्राम है जो कि लिंकिंग से रिलेटेड है, ओवरऑल सबका कॉम्बिनेशन यहाँ पर दिया गया है। तो ये चीज़ एक अलग हो जाती है, इसका फॉर्म भी आप एक बार क्रिएट करके देख लीजिएगा, इस तरीके का प्रोग्राम भी बनाकर देख लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद create an HTML page with seven separate lines, ये सेपरेट लाइन वाला जो प्रोसीजर है वो काफी इंपॉर्टेंट मुझे लग रहा है, इसलिए मैंने इसको इंक्लूड किया है विद डिफरेंट कलर। ध्यान रखिएगा कलर यहाँ पर लाइनों का जो है डिफरेंट है, और state colour of each line in this its text, और उसका टेक्स्ट जो होगा क्योंकि लाइन वन लाइन टू ये टेक्स्ट होंगे तो उसको भी आप क्या करेंगे उसी कलर से रिप्रेजेंट कराएंगे। Create an HTML page containing a polynomial expression as follow. तो यहाँ पर देखिए स्क्वायर दे रखे हैं इनके वैल्यू के, ये पॉलिनोमियल इक्वेशन आपको सुपरस्क्रिप्ट से फॉलो करनी है वहां पर। इसके बाद write HTML code to generate the following output, ये क्वेश्चन मुझे काफी इंपॉर्टेंट लगा तो इसकी प्रैक्टिस आप जरूर एक बार चेक कर लीजिएगा। इसका जो आउटपुट है वो मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, जो आउटपुट यहाँ पर रिप्रेजेंट कराया गया है। देखिए लैंग्वेज आपको देना है, इसके बाद एक लाइन रिप्रेजेंट करानी है, classification of the computer language, low level language, ये सिंपली फॉर्म में बनाया गया। उसके बाद एक अनऑर्डर लिस्ट यहाँ पर दी गई है।
इसके बाद ऑर्डर लिस्ट में हाई लेवल लैंग्वेज इन्होंने यहाँ पर लगाया हुआ है, उसके बाद ये चीज लगाया है। और ये चीज ध्यान रखिए ये लिंकिंग नहीं है क्योंकि लिंकिंग के नीचे अंडरलाइन होती है। ये सिंपल जो टेक्स्ट कलर है उसको कलर से चेंज किया गया, ब्लू कलर में रखा गया है। तो ये चीज आपको विशेष तौर पर ध्यान रखनी है। इसके बाद नीचे एक और मैंने आउटपुट प्रोग्राम लिया है जो कि मुझे काफी इंपॉर्टेंट लगा, इसलिए मैंने उसको भी इसके अंदर इंक्लूड किया है, जो कि काफी इंपॉर्टेंस मुझे दिखाई पड़ रही थी उसकी, तो मैंने उसको भी यहाँ पे इन्वॉल्व किया है, जो कि डोएक सोसाइटी का है और ये काफी बार पेपर के लिए यूटिलाइज किया गया है। डोएक सेंटर्स यहाँ पर दिया गया है, ये हेडिंग है, सेंट्रल अलाइनमेंट के साथ यूज किया गया है, एच वन इसके अंदर यूज किया गया होगा। इसके बाद यहाँ टेक्स्ट दिया गया, लाइन एक लगाई गई है जिसकी वृत्त सेटल की गई है एक हॉरिजॉन्टल लाइन की। इसके बाद यहाँ पैराग्राफ लिखा गया है सिंपल फॉर्म में, और नीचे आपको शॉर्ट टर्म्स कोर्सेज दे रखे हैं, लॉन्ग टर्म कोर्सेज दे रखे हैं और कॉर्पोरेट कोर्सेज दे रखे हैं। बेसिकली अगर देखा जाए तो ये एक हाइपरलिंक बनाए गए हैं, यानी ए हैरेफ के द्वारा क्रिएट किए गए हैं और इसके बारे में पूरी इंफॉर्मेशन भी नीचे पेज में दी गई है। दैट्स मीन ये आपको चार पेजेस टोटल बनाने हैं, जिसमें एक पेज आपका होगा शॉर्ट टर्म कोर्स का, एक होगा लॉन्ग टर्म कोर्स का और एक होगा आपका कॉर्पोरेट कोर्सेज का, और एक फाइनल पेज जो बनेगा जो कि डोएक सेंटर के नाम से बनेगा, या आप यहाँ फॉर्म कर सकते हैं। Design the above page in the links course should be same page with the following details. तो आपको बता दिया गया है यहाँ पर जो लिंक्स के द्वारा आपको यहाँ पर रिप्रेजेंट कराने हैं और इनका जो कंटेंट है वो उन्होंने नीचे दिया गया है कि अगर इस पर लिंक पर क्लिक किया जाए तो ये पेज ओपन हो गया है। देखिए यहाँ पर दे रखा है शॉर्ट टर्म का कोर्स, लॉन्ग टर्म कोर्स और उसके बाद कॉर्पोरेट कोर्स। तो ये पूरी इंफॉर्मेशन मैंने आपको बताई है, जो कि मुझे लगता है कि चांसेस प्रोग्राम के आने के ज़्यादा हैं और इस टाइप के कोर्स जो है वो यहाँ पर आ सकते हैं। तो इनकी प्रिपरेशन आपको अच्छे तरीके से कर लेनी है। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करना मत भूलिएगा, क्योंकि आपका लाइक ही हमारे मनोबल को बढ़ाता है, जिससे हम ऐसी वीडियोस फॉर्म कर पाते हैं। इसके साथ अगर आपने अभी तक शेयर बटन का यूज करके वीडियो को शेयर नहीं किया है तो अभी उसको शेयर बटन के माध्यम से व्हाट्सएप और फेसबुक पर शेयर करना ना भूलें, जिससे ज़्यादा लोगों के पास ये इन्फॉर्मेशन पहुंच सके और वो इसका बेनिफिट उठा पाए। एट लास्ट मैं ये कहना चाहूँगा, thanks for watching my video, thank you.